हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी आपका स्वागत है हमारे अपने यूटूब चाइनल विद्याज मस्ती की पाठशाला में तो बच्चो हम इस वीडियो लेक्चर से कवर करने वाले हैं आपका जो जनरल साइंस की बूक है उसके जो सभी टॉपिक्स है सभी लेसंस है और ले कौन से महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का स्टैंडर्ड सेवन्थ का ठीक है जनरल साइस इंग्लिश मिडियम वाली बूक है उसको हम हिंदी में पढ़ाएंगे ठीक है बच्चो सो माइनेम इस रुतुजा सो लेट्स गेट मूव ओन सो हमारा कंटेंट है देखो यह हमारा कं तो आपको फर्स टेन चाप्टर तक हो सकते हैं और जो नेक्स्ट च्याप्टर होगी सेकेंट टर्म आफ्टर इवाली मतलब जो एंडिंग में रहती है तो नेक्स्ट चाप्टर आएंगे ठीक है अभि हम एक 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 चालो करेंगे एक एक पढ़ाएंगे तो अपना फर्स देखते हैं उसमें क्या लिखा है ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे देखो आपको अपनी साथ अपनी बुक किताब लेनी है साथ में किक है मेरे साथ साथ पढ़ते चलना है राइट ओके आपके फॉर्स्ट वाले चाप्टर का नाम क्या है दे लिविंग वर्ड अड़ लिविंग वर्ड में क्या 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 आएगा बताओ लिविंग तिंग्स में क्या आएगा फॉर्स्ट ली हम किसी भी तिंग्स को किसी भी तिंग्स को क्लासिफिकेशन कैसे कर सकते हैं दो अलग-अलग टाइपस में ठीक है एक लिविंग तिंग एंड सेकंड वन इस नॉन living thing ठीक है शौट में लिख रही हूँ NL means non living and L means living thing ठीक है living में क्या आएगा living में सभी पशू जानवर ठीक है right paid plants सभी सभी types के plants आ जाएगे insects आ जाएगे ठीक है human beings आ जाएगे सभी और non living thing में other word है ही जैसे car है bike है ठीक है plastic है कोई भी वो सब आ जाएगा non living things में इतना तो आप सबको पता होगा आप अभी सेवंत में हो ठीक है तो अभी हमको क्या देखना है जो living things है जो इंसेक्ट से या बोल सकते है प्लांट से types of plants है या फिर हमारे living living things में भी अलग-अलग पशू है जानवर है ठीक है उनके भी क्लासिफिकेशन है तो उनका हमको अभी क्लासिफिकेशन भी देखना है साथ-साथ उनके अड़ाप्टेशन मतलब उन्होंने खुद में क्या changes लाए वो भी देखना है जैसे कि पहले living things को क्या था पूछ थी ठीक है मानलो कोई एक यह से living है ठीक है मानलो कि यह कोई कोई है कोई आदमी तो पहले वाले जमाने में एकदम स्टार्टिंग के जमाने में क्या होता था जब evolution हुआ human का ठीक है homo sapiens का तो उसको पीछे साइसे पूछती है सब को पता है चिंपांजी लाइक structure था ठीक है चिंपांजी लाइक structure अभी लेकिन अभी कि अभी हमको पूछाए क्या नई evolution होते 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 यह पूछ हट गई और अभी हम सिर्फ इतना आदमी है और evolution होते जाएगा होते जाएगा ठीक है काम के चीजे से भी हटते जाएगी राइट अभी जो हम बोल शकते हैं जो अक्कलदार अब आपको तो नहीं पता होगी लेकिन जो हमारे जो two teeth है उसमें जो सबसे last में होती है वो उसका भी काम नहीं है तो ऐसे नहीं कि वो हट जाएगी लेकिन उसका काम नहीं है तो जो जो से adaptation किया कि स्टैप से उसमें evolution हुआ वह सब भी हमको देखना है पढ़ना है ओके सो ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे आगे बढ़ते हैं तो अभी इंट्रोड़क्तरी पार्ट दिया है इसमें कुछ ऐसे लिका नहीं है खास देखो यह क्या बोल रहा है अग्रेट व डिकाइब को श्यूवत टाइप में क्या लिका है डिफरन्ट टाइप अलग-अलग टाइप के प्लांट ए और ठीक है अलग-अलग मतलँ कुछ डर्यचं मे रह सकते हैं तो कोई ए बिल्कुल ठंड जैसे स्थन वाला रीजन है काहिमिर वमेखना उसमें रह सकते हैं ठीके रह सकता है लेकिन वह हमको जाधातर नहीं देखता काश्मिर वाले एरिया में वही बताया है उन्होंने कि अलग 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 प्लांट से कुछ फ्लॉवरी प्लांट्स होते ही तो कुछ फ्लॉवर नहीं होते तो यह डिफरेंट डायवर्सिटी मतलब बहुत ज़ादा उसका लग अलग colors रहेगे और कुछ adaptations निस तो भी नाम चेंज आता है तो यह diversity है अपने environmentfel爪ने अँर्थ पे तो आएसे ूए हुआ है कि इसमने स्थ्वे इंदी इसमों दियोति अधियेृ सकते हैं सिर्फ हमने अभी नाम दिया कि ठीक है graveyard डैसे स्कावर में उगाल है क्या कि rose का flower नहीं, flower नहीं बता है कि हमने hibiscus का flower बता है कि हमने lotus का flower, बता है कि हमने lili का flower, नहीं बता है मतलब सिर्फ flower flower यह एक ही species में देखो different types से फिर हम rose का further classification कर सकते white rose pink rose, red rose blue rose, black rose ठीक है hibiscus में भी type होते है एकदम डार्क वाला रेड ही विसकस, थोड़ा पिंकिश, डबाई टाइप वाला ही विसकस, मतलब जो जास्वन का फूल होता है वो, ठीक है, लोटस में तो ज़्यादा नहीं टाइप है, दो ही टाइप है, ठीक है, लीली में भी टाइप, तो यह देखो, यह मेन बेसिक इवोलुशन हो गया होगा, तभी यह डिफरेंट डिफरेंट स्पेसिस बन गई, तो ऐसे क्यों हुआ, इन्होंने क्या एडप्ट कर लिया खुद में, क्या एक्स्ट्रा चीज उन्होंने खुद में डाल दी कि उसका कलर बदल गया, उसका शेप बदल गया, उसकी स्मेल ब पाइंट री कौन से होती है, वह देख लेना, ऐसले थी काश्मिर यसे ही, बुलते है उसको पाइंट री वह डेख लेना एक बार इंटरनेट पर और देख लेने ना ठीक है, उसकी संण बेलें, फाएंट बदल इसमीर यह बहुत जादा ठंड हैं, उस रीजन में आती है, ह तो यह बबूल वगर तो हमारी महाराष्टर में भी दिख जाती है किसी किसी घर में लेकिन ज्यादा तर कहां पर दिखेगी यह राजस्तान वाले एरिया में अधर ट्रीस नहीं दिखेगी पाइन डेओदार तो बिल्कुल ही नहीं दिखेगी क्यों कि उसके क्लाइमेट में इसके क्या है इसके बाबूल की ट्री सिर्फ राजस्तान या महाराष्टर जाए जहां पर थोड़ा गर्मी होती है वहां पर काश्मिर के जैसे एरिया में नहीं है तो ऐसे इसके पीछे कुछ ना कुछ तो रिजन हो गए राइट तो आपको क्या लगता है पढ़ने के पहल ठीक है दो भी देखते हैं आगे का लिका है तो अभी हमको क्या पढ़ना है अड़ाप्टेशन अड़ाप्टेशन मतलब क्या है उन्होंने खुद में को से चेंजेस किये देखो ग्राजूल चेंजेस अकर इन दा बॉड़ी पार्ट और अलसो इन दा बिहेवियर और गानि ठीक है तो अड़ाप्टेशन मतलब क्या है सिंप्ली सिंप्ली चेंज करना है खुद में थोड़ा सा चेंज करना है ठीक है यह कोई है इसमें इसने खुद में क्या कुछ चेंजेस ला लिए कुछ जो चेंजेस चाहिए वो ठीक है कुछ चेंजेस तो इस चेंजेस को हम बो लेंगे adaptation ठीक है simply क्या है कुछ अलग पाठ है क्या नहीं सिर्फ ली changes का नाम है adaptation in scientific language ओके बच्चों तो adaptation की आपको concept समझ में आ गई adaptation means क्या simply खुद में थोड़ा सा change करना उसको बोलते है adaptation in scientific language और यह उसकी definition है ठीक है definition याद कर लेनी है और यह भी उसमें यह सिर्फ adaptation तक नहीं टेक दा प्लेस ओवर दे पिरिड ओफ पिरिड ओफ लाइब मतलब एक दिन में ऐसे changes होते है क्या नहीं हमारे पूप जो जो human being को पूछती वो एक दिन में हट गई क्या अरे भाई ने इसका काम नहीं है नहीं इसको क्या लगे दिन की या दो चार मइने की या फिर दो चार साल की यह बात नहीं है लॉइंट की साल पंद्रा साल नहीं है लॉइंग लॉइंट लगता है इसको adaptation changes होने में फाइन आगे बढ़ते हैं आगे क्या है देखो adaptation in aquatic plants अभी क्या बोला हमने कि there are different types अलग-अलग types है मतलब जो plants aquatic मतलब जो पानी में रहते हैं वो ठीक है simply जो पानी में रहते हैं उसको बोलते है aquatic वो चाहे फिर plants हो या फिर चाहे वो animals हो animals रहेंगे तो क्या बोलेंगे aquatic animal plants रहेंगे तो बोलेंगे aquatic plants ठीक है fine समझ में आ गया आपको aquatic का मतलब तो देखो क्या बोला है some of the aquatic plants are firmly rooted in the soil at the bottom of the water body तो हमने गादातर क्या देखा है कि जो land पे है ये देखो ये tree land पे है तो इसके roots का पे है land में है राइट लेकिन ये ये देखो ये कुछ इस तरफ की ये वाले देखो जो plants है इसके roots का पे है water body में है राइट तो कुछ ऐसे भी plants रहते है जिनके roots root के लिए soil या फिर जमिन की जरूरत नहीं रहती कि वह water में भी रह सकते हैं उनको बोलेंगे simply हम क्या बोलेंगे aquatic plants तो उन्होंने क्या changes लाइट देखो there stems are submerged while leaves and flowers floating surface stems मतलब क्या जो जो क्या बोलते है उसको मराटी में हम खोड वगरे बोलते है तो stem है बता देती हूं मैं डाइग्राम निकालके यह देखो यह कुछ ट्री है इसमें ऐसे branches है तो इसको मोलते है यह वाले होगे branches branches को क्या है लीफ होंगे ठीक है अब यह पर अच्छी डाइग्राम नहीं बन दे तो यह हो गया stem और नीचे के आएगे यह रूट आएगे ठीक है फाइन समझ में आगा है तो यह वाला पार्ट को बोलते हैं अंदर रहेगा अंदर मतलब वाटर बोडी के अंदर क्योंकि हम क्या पढ़ रहे है अगेटिक प्लांट समझ में आ गया बच्छों देन आगे का लिका है देखो वहुएवर सम प्लांट्स और इंटरली अफ्लोड मतलब कोई कोई तो पूरी के पूरे तरह से अंदर रहता है देर रूट्स आर नौट अंकर इन दसॉल यह नॉर्मल प्लांट्स के तरह इसके रूट्सॉल में हैं का नहीं सिर्फ वाटर बॉड़ी में है दा सर्फेस ऑफ प्लांट्स के लिए उसको प्रोटेक्ट करने के लिए उसके उपर ऐसे वैक्स लाइक स्ट्रॉक्चर होता है जब आपने कोई कमल लोटस का फूल वगरे फ्लॉवर देखा होगा तो उसको पत्तों को हाथ लगा के देखना कभी तो वह ऐसे लगता है कि उसको डिरेक्ली हम स्किन को इसे टच नहीं होता ऐसे लगता है कि उसके उपर कोई है कोई वैक्स लाइक स्ट्रॉक्चर है ऐसे लगता है कि कोई ऐसे कुछ लेयर है तो वह लेयर किसकी होती है लाइक वैक्स लाइक स्ट्रॉक्चर एक्जैक्ली वैक्स से नहीं बना होता लेकिन वह स्ट्रॉ में तो रूट्स की वज़े से वह क्या लेते हैं उसमें रूट्स में समझ भी नहीं आएका स्विए लेगा वाटर होटा है वह से ब्रांचे लेता है व्हें लेकिन जो वड़ी वाटर में है वह तो बीटा है वह पैंक पर नहीं बिल्कुल उसके roots ऐसे बड़े-बड़े roots नहीं बिल्कुल thin यह देखो यह लिकाए thin and slender like structure okay thin बिल्कुली thin रहता है बिल्कुली thin है यह लिकाए thin thin structure है okay so this thin structure क्या होता है फो जो water है वो नीचे से aalthen water body तो उसको जादा तर खीचने के जरूरत है का नहीं तो नीचे से उपर तक पहुचाता है ठीक है एयर पेसे इन स्टेम्स और पिरेट्स और पेटियोल्स और अक्वाटिक प्लांट्स और यूसफुल फॉर फ्लोटिंग इन वॉटर तो फ्लोट करने के लिए कौन सी हेल्फु तो अगर वैसी क कभी हात लगा के देखना वो एकारंख तो प्लांट के ऊपर वह हम वारिधू को ने प्लांट्ट के लिए अगले हम ने आपके तो तो नहों सब्सक्राइब में कर लेगा तो बहुत ज्यादा लंबा वीडियो बन जाएगा, फिर आप बोर हो जाओगे, ठीक है बच्चो, तो हम नेक्स्ट वाले टापिक, नेक्स्ट वीडियो में cover up करेंगे, तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा, तो आपके फ्रेंड्स के साथ हमारे वीडियो क शेयर कीजिए, अगर आप नए होगे तो या फिर नए किया होगा तो, वैसे आपको अगर हमारी concept यूसफूल लगती है, हमारा वीडियो यूसफूल लगता है, concept समझ में आती है अच्छे से, तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, अगर आप बेल आइकल को ठीक है बच्छो, थेंक यू, बाई बाई, हैव नाइस देए